हरर महादेव, जै महाकाल अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में पैसा ही पैसा हो आप क्या धन की कमी न हो लक्ष्मी माता हमेशा आपसे प्रसंद रहे तो आप एक उपाय कीजिए और अगर आपने किसी को पैसा दे रखा है और वो आपका पैसा नहीं दे रहा है तब भी आप ये उपाय कर सकते हैं इस उपाय को करने के बाद आपकी जो भी समस्या होगी पैसा से समध वो सब समाप्त हो जाएंगी और मातलक्ष में आप पर प्रसंद होनी ये उपाय भी आप गुरू जी की कथा से कटी फटी कहीं से ना हो और एक सफेद फूल लेना है ध्यान रखिए आपको एक लोटे में जल लेना है पाँच बेल पत्री और एक सफेद फूल लेना है और उसे लेकर आप किसी भी दिन सिब मंदिर जाए mandar उनमंदिर में का जाब करते हुए आप उन पांचों बेल पत्री को चढ़ाईए और जब आप वो सफेद फूल चणाएं तो आप कुंद केशर महादेप का इसमन कीजिए ध्यान लखिए आपको क्या इसमन करना है कुंद केशर महादेप का नाम इसमन करना इस तरह से आप पूजा कीजिए और भगवान से आप जो भी आपकी समस्या हो उसके लिए आप बिंती कीजिए इस उपाय को आप 21 दिन तक लगातार कीजिए और आपकी जो भी समस्या होगी वो सब समापत हो जाएगी चारा तरफ आपके पैसा ही पैसा होगा आपका जो भी कारोबार है जो भी वेवसा है वो बढ़िया चलेगा और अगर आपका पैसा किसी ने ले रख है वो आपको नहीं दे रहा है तो वो भी आपका पैसा दे देगा इस उपाय के बाद अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट म हरर महादेव जरूर लिखें हरर महादेव जै महाकाल